क्या आप जानते हैं स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस में झंडे फहराने में क्या अंतर है? आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे दोनों में क्या अंतर होता है। 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर झंडे को नीचे से रस्सी द्वारा खींचकर ऊपर ले जाया जाता है, फिर खोल कर फहराया जाता है, जिसे ध्वजारोहण कहा जाता है, क्योंकि यह 15 अगस्त उन्नीस की ऐतिहासिक घटना को सम्मान देने हेतु किया जाता है। जब प्रधानमंत्री जी ने ऐसा किया था तो संविधान में इसे अंग्रेजी में Flag Hoisting यानी ध्वजारोहण कहा जाता है, जबकि 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के अवसर पर झंडा ऊपर ही बंधा रहता है, जिसे खोल कर फहराया जाता है। संविधान में इसे फ्लैग अनफुर्लिंग कहा जाता है। और 15 अगस्त के दिन प्रधानमंत्री, जो कि केंद्र सरकार के प्रमुख होते हैं, वो ध्वजारोहण करते हैं, क्योंकि स्वतंत्रता के दिन भारत का संविधान लागू नहीं हुआ था और राष्ट्रपति, जो कि राष्ट्र के संवैधानिक प्रमुख होते हैं, उन्होंने पदभार ग्रहण नहीं किया था। इस दिन शाम को राष्ट्रपति अपना संदेश राष्ट्र के नाम देते हैं, जबकि 26 जनवरी, जो कि देश में संविधान लागू होने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, इस दिन संवैधानिक प्रमुख राष्ट्रपति झंडा फहराते हैं। स्वतंत्रता दिवस के दिन लाल किले से ध्वजारोहण किया जाता है, जबकि गणतंत्र दिवस के दिन राजपथ पर झंडा फहराया जाता है। ऐसी और जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए V Nation News.